Hello friends, welcome to my new videos. आज के करंट अफेयर के 50 महत्वपूर्ण प्रश्न करने जा रहे हैं। ये सारे क्वेश्चन किसी न किसी एग्जाम में अवश्य पूछे जाएंगे, चाहे वो KVS prt का हो, uppcs /ro/aro 2023 का हो, उनमें 2 से 3 क्वेश्चन यहाँ से अवश्य ही पूछे जाएंगे। तो चलिए देखते हैं कि आज के करंट अफेयर में पहला क्वेश्चन कौन सा है। पहला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने नई दिल्ली के राष्ट्रपति भवन में मुगल गार्डन का नाम बदलकर अमृत उद्यान कर दिया है। मुगल गार्डन को किस वर्ष डिजाइन किया गया था? तो इसका जो आंसर सही होगा वो है 1917, यानी ए ऑप्शन इसका क्या होगा, सही होगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस राज्य ने वार्षिक ऑरेंज फेस्टिवल वर्ष 2023 का तीसरा संस्करण मनाया है? तो इसका ऑप्शन होगा बी, नागालैंड। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा ई गवर्नेंस मोड में पूरी तरह से स्थानांतरित होने वाला पहला भारतीय केंद्र शासित प्रदेश बन गया है? तो जो बना है वो है जम्मू एवं कश्मीर। सी ऑप्शन इसका सही होगा। नेक्स्ट है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के कितने द्वीपों का नाम परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पर रखा गया है? तो 21 टोटल हैं विजेताओं के नाम पे रखा गया है, यानी बी ऑप्शन इसका सही है। नेक्स्ट है, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किस राज्य में एक पोलो प्लेयर की 120 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है? तो कहाँ किया है? मणिपुर में। सी ऑप्शन इसका सही होगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने राज्य के विभिन्न हिस्से, हिस्सों में जाति सर्वेक्षण शुरू किया है? तो ये है आपका बिहार। बी ऑप्शन इसका सही होगा। नेक्स्ट है, केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने किस राज्य में पूर्वोत्तर कृषि कुंभ 2023 का उद्घाटन किया? तो इसका जो ऑप्शन सही होगा वो है मेघालय, डी वाला। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति मुर्मू ने कहाँ भारत स्काउट्स एंड गाइड्स के 18वें राष्ट्रीय जम्बूरी का उद्घाटन किया? तो किया है आपका राजस्थान में।
राजस्थान में की थी ना उद्घाटन। चलिए नेक्स्ट है, यू विन को निम्नलिखित में से किस उद्देश्य के लिए लॉन्च किया गया था? तो इनके जो ऑप्शन सही होंगे तो पहला दूसरा देखिए ये नहीं होगा, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं कौन सा ऑप्शन है, तो ऑप्शन इसका जो डी होगा वही सही होगा, भारत के सार्वभौमिक टीकाकरण कार्यक्रम का डिजिटलीकरण करना, डी ऑप्शन इसका सही है। ये महत्वपूर्ण है एग्जाम के लिए, इसको देख लीजिएगा। नेक्स्ट है, तमिलनाडु सर्कल के तहत डाक विभाग ने 60 वर्ष की आयु पर एक विशेष कवर जारी किया, तो कौन सा इसका सही होगा? ए वाला, I am S C, ये ऑप्शन इसका सही होगा। नेक्स्ट है, असम के किस ऐतिहासिक स्थल को यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल के लिए नामित किया गया है? तो नामित किया गया है चराईदेव मैदम को, यानी ए ऑप्शन जो है वो सही है। नेक्स्ट है, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने कितने वर्ष से अधिक पुराने सभी सरकारी वाहनों को रद्द करने की घोषणा की है? तो 15 ठो, यानी बी ऑप्शन इसका सही होगा। नेक्स्ट है, भारत ने 26 जनवरी 2023 को अपना 74वां गणतंत्र दिवस मनाया। पहली बार महिलाएं निम्नलिखित में से किस दल का हिस्सा थीं? तो यहाँ पे जो डी ऑप्शन होगा वो सही होगा, बीएसएफ की ऊँट टुकड़ी, डी ऑप्शन इसका सही है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, किस केंद्र शासित प्रदेश के प्रशासक बनवारी लाल पुरोहित ने जनवरी 2023 में उत्तर भारत की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सौर परियोजना का उद्घाटन किया? तो चंडीगढ़ में किया है, ठीक है, चंडीगढ़ के जो प्रशासक हैं वही उद्घाटन किया था, तो डी, सी ऑप्शन इसका सही होगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, जलमार्गों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला कथन है, भारत का पहला लॉजिस्टिक्स जलमार्ग और संचार स्कूल अगरतला त्रिपुरा में शुरू हुआ है, तो ये क्या है, सही है। दूसरा है, इस क्षेत्र में प्रतिभाओं के समृद्ध पूल को परिवहन और रसद क्षेत्र में विश्व स्तरीय विशेषज्ञ बनने में सक्षम बनाना है, तो इसके जो दोनों हैं कथन वो सही है। तो इस तरह से जो ऑप्शन इसका सही होगा वो सी वाला होगा, ए और दो दोनों। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने गोवा में मोपा हवाई अड्डे का नामकरण किसके नाम पर करने को मंजूरी दी है? तो इनके देखते हैं ऑप्शन कौन कौन से हैं। ऑप्शन इसका जो सही होगा वो बी वाला होगा, मनोहर पर्रिकर।
नेक्स्ट है, असर दो हज़ार बाईस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ठीक, तो इनका जो कथन है देखते हैं। पहला है, एनजीओ प्रथम द्वारा शिक्षा की वार्षिक स्थिति रिपोर्ट 2022 जारी की गई, तो सही है ये। रिपोर्ट के अनुसार छात्रों के नामांकन पूर्व महामारी के स्तर से अधिक हो गए हैं हो गए हैं। तो इसके जो दोनों कथन है वो सही हैं। इस तरह से देखें तो सी ऑप्शन इसका सही होगा। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इंदौर में प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन का उद्घाटन किया। निम्नलिखित में से कौन सम्मेलन के मुख्य अतिथि थे? तो कौन थे इनके? ये जो ए ऑप्शन इसका होगा वो सॉरी सी ऑप्शन इसका सही होगा, मोहम्मद इरफान अली। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक, तो ये बताइएगा किस देश के थे। ठीक, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है। नेक्स्ट है, किस राज्य ने जॉग मिशन के लिए UN Habitat World Habitat Awards 2023 जीता? तो कौन जीता है? वो है आपका उड़ीसा। ये ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट है, किस रेलवे स्टेशन को प्लेटिनम की उच्चतम रेटिंग के साथ ग्रीन रेलवे स्टेशन प्रमाणन से सम्मानित किया गया है? तो इसका जो ऑप्शन सही होगा वो डी वाला होगा, विशाखापत्तनम रेलवे स्टेशन। देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है, तेलंगाना की पहली महिला मुख्य सचिव के रूप में कार्यभार किसने संभाला? तो किसने संभाला है? शांति कुमारी ने। डी ऑप्शन इसका सही होगा। नेक्स्ट है, चेन्नई में पहले स्टेम नवाचार और शिक्षण केंद्र का उद्घाटन किसने किया? तो किए हैं अमेरिकन इंडिया फाउंडेशन द्वारा किया गया है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। नेक्स्ट है, यूनेस्को ने अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 2023 को अफगान लड़कियों और महिलाओं को समर्पित करने का निर्णय लिया है। यह दिन कब मनाया जाता है? तो मनाया जाता है 24 जनवरी को। तो ऑप्शन देखते हैं कि नहीं उसमें है, तो इसका बी ऑप्शन जो होगा वो सही होगा। नेक्स्ट है, न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में जैसिंडा अर्डर्न की जगह किसने ली है? तो क्रिस हिपकिंस ने लिया है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। नेक्स्ट है, किस देश की जनसंख्या में इकसठ वर्षों में पहली बार लगभग पिचासी सॉरी आठ हज़ार पचास, ठीक है, की गिरावट आई है? तो इसमें जो ऑप्शन है बी वो सही है, चीन। मतलब इकसठ वर्षों में पहली बार, ठीक है, आठ लाख पचास हज़ार की गिरावट आई है, ये बहुत बड़ी बात है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है। लुइज इनासियो लूला डा सिल्वा ने हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति के रूप में कार्यभार संभाला है? तो ब्राजील का ऑप्शन जो है वो सही है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किससे कोप 28 जलवायु सम्मेलन के अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है, किया गया था? तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन हर एग्जाम के लिए, तो इसको देख लीजिएगा। इसका जो बी ऑप्शन है वो सही है। ठीक, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। किस देश ने हाल ही में अपनी कुना मुद्रा से यूरो में स्विच किया और यूरोजोन का बीसवां सदस्य बन गया? तो क्रोएशिया है देश, बी ऑप्शन इसका सही होगा। नेक्स्ट है, अमेरिकी प्रतिनिधि सभा के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो जिसे चुना गया वो है केविन मैकार्थी, डी ऑप्शन इसका सही होगा। नेक्स्ट है, किस देश ने चीन के समर्थन में पोखरा क्षेत्रीय अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन किया? तो नेपाल ने किया है, पोखरा वहीं पे है, बी ऑप्शन इसका सही होगा। नेक्स्ट है, श्रीलंका के ऋण पुनर्गठन कार्यक्रम का समर्थन करने वाला पहला देश कौन सा है? तो जो है वो है भारत है। भारत इन सब चीज़ों में आगे रहता है, तो ये ऑप्शन इसका सही हो गया। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा देश स्वदेशी लोगों के लिए नया मंत्रालय बनाता है? तो वो है आपका ब्राजील, ये ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा देश पब्लिक स्कूलों में पंजाबी पढ़ाए जाने के लिए तैयार है? तो ऑस्ट्रेलिया है, सी ऑप्शन इसका सही होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, international institute of information technology Bangalore ने नौ देशों के लिए आधार जैसी डिजिटल पहचान प्रदान करने के लिए एक मंच विकसित किया है। तो ये कथन सही है। अब देखते हैं दूसरा कथन कौन सा है।
दूसरा है, modular open source identity platform एक डिजिटल पहचान मंच है, तो ये भी सही है। नेक्स्ट है, Philippines, Morocco, Sri Lanka, Uganda, Ethiopia, Guinea गणराज्य, सियरा लियोन, बुर्किना फासो और टोगोलेस गणराज्य के नागरिक मंच पर नामांकन करेंगे। तो ये तीनों कथन क्या है सही है, एक बार देख लीजिएगा। पहला कथन ये है, दूसरा है ये और तीसरा ये है, यानी तीनों जो है सही है कथन। तो इसके ऑप्शन जो सी है वो सही होगा। नेक्स्ट है, विश्व बैंक के अनुसार किस दक्षिण एशियाई देश की अर्थव्यवस्था सबसे कमजोर है? तो सबसे कमजोर है पाकिस्तान का। ठीक, नेक्स्ट है, किस देश ने वर्ष 2023 के पहले छः महीनों के लिए यूरोपीय संघ की परिषद की अध्यक्षता संभाली है? तो स्वीडन है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे गैबन का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? तो वो है एलेन क्लाउड बिल्ली बाईजी, नाम भी अजीब है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। नेक्स्ट है, भारतीय वायुसेना में पहली महिला लड़ाकू pilot squadron leader Avani Chaturvedi हवाई अभ्यास वीर गार्जियन में भाग लेने वाली है। यह अभ्यास किस देश में होने वाला है? तो जापान में होने वाला है। ये ऑप्शन इसका सही होगा। ठीक, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ष 2020 में जैविक गठन का विस्तार करने में शीर्ष तीन देशों में नहीं है? तो वो है आपका ब्राजील। ये ऑप्शन इसका सही है। नेक्स्ट है, जनवरी 2023 में निम्नलिखित में से भारतीय रिजर्व बैंक के डिप्टी गवर्नर में से किसे 15 जनवरी 2023 से एक वर्ष की अवधि के लिए फिर से नियुक्त किया गया था? तो वो आपके जो दिख रहे हैं डी वाले वो सही है, doctor M D Patra, D option सही। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस बैंक ने संस्थान में गणित और कंप्यूटिंग केंद्र स्थापित करने के लिए भारतीय विज्ञान संस्थान के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो वो एक्सिस बैंक है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। सॉरी, बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है, किस राज्य ने स्वयं बैंकिंग सेवा में पूरी तरह से डिजिटल होने वाला देश का पहला राज्य घोषित किया है? तो आपका केरल है, डी ऑप्शन। नेक्स्ट है, हाल ही में आरबीआई के अध्ययन के अनुसार किस राज्य को केंद्र से सबसे अधिक जीएसटी मुआवजा मिला? तो महाराष्ट्र है, सी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय प्रभूति और विनियम बोर्ड सेबी से ऋण ब्रोकरेज लाइसेंस प्राप्त करने वाला पहला ऑनलाइन बॉन्ड प्लेटफॉर्म प्रदाता बन गया है? तो वो है गोल्डन पी, डी ऑप्शन इसका सही होगा। नेक्स्ट है, अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय ने पढ़ो प्रदेश नामक विदेशी अध्ययन के लिए शिक्षा ऋण पर ब्याज सब्सिडी की योजना को बंद कर दिया है। निम्नलिखित में से कौन सा बैंक इस योजना का नामित नोडल बैंक था? तो केनरा बैंक था। ठीक है, सी ऑप्शन इसका सही होगा। नेक्स्ट है, अपनी आत्मकथा ओरन वेसान तिनते कथा के लिए पहला फेडरल बैंक लिटरेरी अवार्ड 2022 किसे मिला है? तो वो है केन वेणु, केन वेणु, बी ऑप्शन इसका सही होगा। नेक्स्ट है, भारतीय रिजर्व बैंक ने कहा कि किसी भी बैंक में इससे अधिक हिस्सेदारी हासिल करने के इच्छुक किसी भी व्यक्ति को नियामक से पूर्व अनुमोदन की आवश्यकता होगी। तो 15% से अधिक जो रहेगी हिस्सेदारी तो उनके लिए, तो इसका जो ए ऑप्शन होगा वो सही होगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है। सरकार की किस प्रमुख पहल ने नई दिल्ली में आयोजित डिजिटल, डिजिटल इंडिया अवार्ड 2022 में नागरिकों के डिजिटल सशक्तिकरण श्रेणी में प्लेटिनम पुरस्कार जीता है? तो कौन है वो? वो है ई नाम, यानी सी ऑप्शन जो इसका देख रहे हैं आप लोग वो सही है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है। विश्व बैंक ने वित्त वर्ष 2023 में भारत की आर्थिक वृद्धि तक धीमी होने की भविष्यवाणी की है, कहाँ तक? तो वो आपका है 6.9% तक, यानी सी ऑप्शन इसका सही होगा। नेक्स्ट है, किस बैंक ने national e governance services limited के सहयोग से ई बैंक गारंटी ईबीजी सुविधा शुरू की है? तो इसका जो ऑप्शन सही होगा ये एसबीआई। ये रहा इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन। आशा करते हैं कि आप सभी को ये सब अच्छा लगा होगा। 50 क्वेश्चन और हैं, उस 50 क्वेश्चन के साथ ही जितने भी करंट अफेयर के क्वेश्चन महत्वपूर्ण बनने वाले थे वो सारे अपनी प्लेलिस्ट में करंट अफेयर के दे दिए गए हैं। तो एक बार अवश्य इन सभी को देख के एग्जाम में जाइएगा। इसी के साथ इस सेशन को समाप्त करते हैं। अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलिएगा। जय हिंद, जय भारत।